Aryan khan की आज बेल पर हाईकोर्ट में सुनवाई है। shahrukh khan ने लीगल team पूरी तरीके से चेंज कर दी है। बहुत ही नामी वकील मुकुल रोहतगी Aryan khan के बिहाफ पर आज केस को प्रेजेंट करेंगे। इसी बीच ncb ने काफी खुलासे किए हैं। सुबह से अनन्या पांडे और Aryan के चैट के स्क्रीनशॉट सामने आए। Aryan की एक और चैट की स्क्रीनशॉट सामने आई जिसमें Aryan अपने दोस्तों को ncb के नाम से धमका रहा था। इसी साल अप्रैल की ये चैट है और अब ncb ने कोर्ट में एक एफिडेविट फाइल किया है जिसमें ncb ने shahrukh khan के एक team मेंबर पर आरोप लगाया है कि इस केस को भटकाने के लिए गवाहों को बरगलाने की कोशिश की जा रही है एविडेंसेस के साथ, और जो गवाह हैं उन्हें टेम्पर करने की कोशिश की जा रही है shahrukh khan की तरफ से। और इसमें नाम आया है shahrukh khan की विश्वसनीय Manager Pooja Dadlani का। Pooja Dadlani जो शुरुआत से ही इस केस को लेकर हाईलाइट हुई हुई है। पूजा Aryan की हर एक हियरिंग कोर्ट में आकर अटेंड कर रही है, वकीलों से भी Pooja Dadlani ही बात कर रही है। इसी बीच दो दिन पहले एक गवाह सामने आया था। ये गवाह ncb का था और इसका कहना है कि Pooja Dadlani से बातचीत हुई थी, उससे मिलना हुआ था। लोअर परेल में जाकर समीर वानखेड़े और कुछ लोगों ने Pooja Dadlani से पंद्रह मिनट बात की थी, ब्लू कलर की मर्सिडीज में आई थी। ये सारी बातें Pooja Dadlani को लेकर दो दिन पहले इस गवाह ने कही थी। और आज ncb ने कोर्ट में कहा है कि Pooja Dadlani केस को जो है टेम्पर करने की कोशिश कर रही है, गवाहों को टेम्पर कर रही है। बाहर जो गवाह हैं जो ncb की तरफ थे उन्हें बरगलाने की कोशिश की जा रही है। Pooja Dadlani का नाम सामने आया है और इसीलिए अब ncb चाहती है कि इसकी जांच हो कि क्या Pooja Dadlani वाकई में गवाहों को टेम्पर करने की कोशिश कर रही है। ऐसा है तो इसकी जांच होनी चाहिए और उसके बाद ही Aryan की बेल पर डिस्कशन किया जाना चाहिए। तो एक बहुत बड़ा ये एक टर्निंग पॉइंट और ट्विस्ट यूं कह सकते हैं कि इस केस में आया। अभी तक ncb पर तो आरोप बहुत सारे लग रहे थे, लेकिन अब शाहरुख की team की पहली ये मेंबर है जिस पर यह आरोप लगा है कि गवाहों को इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। ncb ने पहले भी कोर्ट में Aryan की बेल अपोज करते हुए यही कहा था कि Aryan एक इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी है, पैसे वाले हैं, बाहर जाकर गवाहों को वो बदल सकते हैं, उन्हें टेम्पर कर सकते हैं। और ये खबर अभी ही आ गई है जबकि Aryan इस वक्त तो जेल में है।